हलो दोस्तों स्वागत एक बार फिर से मारे यूटूब चैनल जो बंडार पर दोस्तों एक बार फिर से मापके लिए एक बड़ी भरती की अपडेट लेकर आ चुके है इस वीडियो में बात करने वाले है डियाइडियो PXE Bumper भरती 2021 के बारे में यहाँ पर post है apprentice जिसके लिए All India से male female both candidate apply कर सकते है दोस्तों apply कर सकते है male के दवारा घर बेटे ही जी हाँ दोस्तों घर बेटे ही male के दवारा आप इस भरती के लिए apply कर सकते हो selection के अगर बात की जाए selection आपका बिना किसी आगजाम बिना किसी interview सिधा merit list के आधार पर होने वाला है apply करने के लिए आपको यहाँ पर कोई भी application fee जमा नहीं करानी होगी आप इस भरती के लिए बिना किसी application fee के apply कर सकते हो दोस्तों अगर आप भी इस भरती के लिए apply करना चाहते हो तो apply करने से पहले आपको जानना होगा कि apply करने के लिए क्या eligibility criteria होना जरूरी है आपको यहाँ पर कितनी से लिए मिनने वाली है selection आपका किस base पर होगा आप इस भरती के लिए कैसे apply कर सकते हो और कब से कब तक apply कर सकते हो जो कि यह complete details आगे इस वीडियो में मैं आपको official notification के दवारा step by step provide कराने जा रहा हूँ तो दोस्तो पुरी जानकारी के लिए बने रहे है इस वीडियो में हमारे साथ तन तक दोस्तो हम मैं आपको इस भरती की complete जानकारी इस notification के दवारा step by step provide कराने जा रहा हूँ तो चलो शुरू कर लेते हैं बिना वक्त गवाई जा भरती defense research and development organization यानिके DRDO PXE के अंतरगत निकलिया है दोस्तो इस भरती के लिए all India से male female both candidates apply कर सकते हैं बात कर लेते हैं कि apply करने के लिए किस post के लिए कितनी vacancies निकलिया है education में क्या eligibility होना जरूरी है technician diploma apprentice post के लिए discipline wise vacancy आप यहां से देख सकते हो apply करने के लिए diploma वह भी जिस discipline में आप apply करना चाहते हो उसी discipline के अंतरगत आपका डिपलोमा होना जरूरी है से लिए आपको मिनने वाली है 8000 रुपे पर मन्त technician ITI apprentice post के लिए यहां पर भी discipline wise vacancy आपको provide करा रखे है यहां से भी आप discipline wise vacancy check out कर सकते हो apply करने के लिए ITI का होना जरूरी है से लिए आपको मिनने वाली है 7000 रुपे पर मन्त दोस्तो apply करने के लिए आपको यहां पर कोई भी application fee जमा नहीं करानी होगी आप इस बरती के लिए बिना किसी application fee के apply कर सकते हो selection आपका बिना किसी आग्याम बिना किसी interview सिधा merit list के आधार पर होने वाला है दोस्तों बात कर लेते हैं कि apply करने के लिए आपको क्या करना होगा apply करने के लिए आपको यह application form डाउनलोड करना होगा जो कि इसी notification में आपको provide करा रखा है application form डाउनलोड करने के बाद आपको इस application form को fill up कर लेना है fill up करने के बाद आपको इसके साथ में required document attach करने है required document attach करने के बाद आपको application form send करना है mail id पर mail id आपको एक बार फिर से बता देता हूँ अप्लाई करने के लिए लाई डेटा 27 फर्वरी 2021 दोस्तो ये 30 भरती की complete जानकारी अगर अब भी आपको और जानकारी चाहिए तो आप इस notification को डाउनलोड कर सकते हो इस notification का लिंक मैं इस वीडियो के description में देने जा रहा हूँ वहाँ से आप इस notification को डाउनलोड करके इस भरती की complete जानकारी आसानी से प्राप्त कर सकते हो और फिर अप्लाई कर सकते हो दोस्तो अगर आप के मन में इस भरती से related कोई भी सवाल हो तो आप हमें comment के जिरे पूछ सकते हो I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को like और share जरूर करे अगर आपने भी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को subscribe कर ले क्यांकि आगे भी हम आपके लिए ऐसी बड़ी भरती की update लेकर आने वाले है देली बेसिस पर